नमस्कार दोस्तों, Puja Shakti चैनल में आप सभी मेरे भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। jai mata di दोस्तों, आज जिस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे वो है नवरात्र के अवसर पर केवल सिंदूर के माध्यम से कैसे आप धन के लिए जो है कार्य कर सकते हैं, लाभ के लिए, या जीवन में अगर आपके इस समय पर कोई परेशानी चल रही है तो उसके लिए आप क्या कार्य करें नवरात्र में। क्योंकि माता रानी को जब हम श्रृंगार अर्पित करते हैं तो सिंदूर के बिना जो है श्रृंगार अधूरा माना जाता है और सभी जानते हैं कि माता रानी को सिंदूर अति प्रिय है। सबसे पहले यहाँ पर मैं बताऊंगी, पति या पत्नी के प्रेम को अगर बढ़ाना चाहते हैं तो आप ऐसे किसी मंदिर में जाइए जहाँ की मान्यता हो। ख़ास तौर पर अगर आपको वो मंदिर maha kali का, माँ पार्वती माता का मिल जाता है या durga माता का मिल जाता है तो वहाँ से आप जो है वहीं की दुकानों से बाहर से आप जो है सिंदूर खरीदिए। माता रानी के मंदिर में जाइए, उनके चरणों पे उस सिंदूर में से थोड़ा सा सिंदूर जो है आप उनके चरणों पे रखकर जो है मनोकामना मांगिए कि सौभाग्यवती होने का आशीर्वाद दे हमें, या हमारे पति का नाम ये है और इनसे हमारा प्रेम जो है सदा सदा के लिए बना रहे। और वहीं से आप माता रानी के चरणों से जो सिंदूर है अपनी मांग में भर लीजिए। उसके बाद वो पूरा पैकेट घर पर लेकर आ जाइए और साल भर जो है आप इस सिंदूर का यूज़ कीजिए। अगले नवरात्र में फिर से यही जो क्रिया है इसे दोहराइए। आप देखेंगे ये जो है आपके पराक्रम में वृद्धि करेगा, आपके जीवन में मान सम्मान की वृद्धि करेगा, क्योंकि सिंदूर लगाने से भी आपके जीवन में जो है आपको काफ़ी लाभ प्राप्त होते हैं। आप में सम्मोहन की शक्ति बढ़ती है, आपके अंदर जो शक्तियां हैं वो जागृत होने लगती हैं और जो आपका क्राउन चक्रा है वो भी एक्टिवेट होने लगता है। तो सिंदूर लगाना जो है अपने आप में एक महत्वपूर्ण हिस्सा माना जाता है श्रृंगार का। इसके अलावा कंवारी कन्याएं क्या करेंगी, वो भी माता रानी के दरबार में सिंदूर अर्पित करेंगी और सुहाग के लिए मान्यता मांगेंगी, या आप जो है सुहाग के लिए विनती करेंगी कि आते साल तक माता रानी हम भी सुहागन बने, या हमारा विवाह बंधन अगर किसी का नाम आ, से आप मान्यता मांगना चाहते हैं या मन्नत मांगना चाहते हैं तो उनका नाम ले लीजिए, उनके गोत्र का नाम ले लीजिए। और अगर आप केवल अभी सिर्फ चाहते हैं कि विवाह बंधन में बंध जाए या सुयोग वर की प्राप्ति हो, तो केवल आप जो है माता रानी से सुहाग मांगेंगे कि माता रानी हमें जो है विवाह बंधन में बांधिए और हमारा जो है आते साल तक विवाह बंधन बंध जाए। नवरात्र में माँ durga के श्रृंगार में सभी वस्तुओं का बहुत महत्व होता है, परंतु सिंदूर को लेकर जो है आर्थिक परेशानी को कैसे दूर करेंगे, तो अत्यधिक परेशानी यानी कर्ज बहुत चल रहा है जीवन में, बहुत ज़्यादा परेशानी आ रही है, तो उसके लिए आप नवरात्र के ही दिन यानी अभी ये जो दिन बाकी है इस समय पर पीपल के पत्ते पर जो है आप चमेली के तिल से सिंदूर का पेस्ट बनाए, यानी चमेली का तेल आपको इस कार्य के लिए लेना है, सिंदूर का पेस्ट बनाना है, दोनों को मिलाकर, और पीपल के जो चिकने हिस्सा होता है यानी जो डंडी रहित हिस्सा होता है, वहाँ पर भगवान श्री राम का नाम लिखकर नवरात्र में जो है आप ये शनिवार या आज के दिन अगर ये कार्य कर सकते हैं तो मंगलवार वाले दिन, अगर आज नहीं कर पाते हैं तो नवरात्र की किसी भी दिन कर लेंगे तो चलेगा, क्योंकि ये जो नौ दिन होते हैं अपने आप में श्रेष्ठ माने जाते हैं। आप ये जो है हनुमान जी के मंदिर में जाकर उनके चरणों में रख दीजिए और आपकी जो भी मनोकामना हो मान्यता मांग लीजिए, क्योंकि ऐसा माना जाता है अगर हम इस समय पर श्री हनुमान जी की भी पूजा आराधना करते हैं तो हमें बहुत लाभ प्राप्त होता है। नवरात्र में श्री राम रक्षा स्तोत्र का पाठ करना भी जीवन में उन्नति और ऊंचाइयों को प्राप्त करवाता है। यदि आपके घर की दशा बहुत अधिक खराब चल रही है तो आप क्या करेंगे, आप जो है सिंदूर में तेल मिलाकर आप अपने घर के द्वार पर स्वास्तिक या शुभ लाभ का चिन्ह अंकित करेंगे। ओम भी आप लिख सकते हैं, जिससे कि घर के अंदर प्रवेश करने वाली जितनी भी नेगेटिव एनर्जी है वहीं स्टॉप हो जाएंगी, वहीं रुक जाएंगी और आपके घर में सारी पॉजिटिव एनर्जी का वास होने लगेगा। घर में अगर दो तीन मुख्य द्वार होंगे, जैसे कई बार घरों में दो जगह से आना होता है या तीन जगह ओपन डोर्स होते हैं, तो वहाँ सभी पर जो है आप ये कार्य कर दें। गैलरी अगर आपकी बड़ी है और वहाँ से भी गेट बहुत बड़ा है तो गैलरी में भी आप ये कार्य ज़रूर करें, जिससे कि आपके घर में सभी ओर से जो है रक्षा स्थापित हो जाए। अब आप जो है मान सम्मान की प्राप्ति चाहते हैं, जीवन में अपॉर्चुनिटीज़ चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपके कार्यों का विस्तार हो, व्यापार का विस्तार हो, लोग काफ़ी आपसे जुड़े, मान सम्मान में वृद्धि हो जाए, सामाजिक क्षेत्र में आपको जो है काफ़ी लाभ प्राप्त हो, तो आप क्या करेंगे, पान का पत्ता ले लेंगे, क्योंकि माता रानी को पान बहुत प्रिय है। इसमें थोड़ी सी फिटकरी और सिंदूर को रखकर नवरात्र के बुधवार के दिन की शाम को आप पीपल के पेड़ के नीचे जो है इसे किसी भी पत्थर के नीचे या थोड़ा सा गड्ढा खोदकर दबा देंगे और पीछे मुड़कर नहीं देखना है, वैसे ही आप घर पर आ जाइए। आप देखेंगे क्योंकि पीपल पर भी जो है देवताओं का वास माना जाता है और पान जो है बहुत ही ज़्यादा प्रिय माना जाता है माँ कालका को, माँ देवी durga को, और हम जो है फिटकरी का प्रयोग भी जो है नवरात्र में अलग-अलग रूपों में करते हैं। तो ये तीनों ही कार्य कर, अगर आप ये कर लेंगे ये वाला कार्य, तो तीनों का ही जो लाभ है आपको प्राप्त होगा और आपके जीवन में आपको जो है बहुत से मान सम्मान के साथ-साथ सामाजिक स्तर पर विस्तार मिलेगा, यानी व्यापार में विस्तार मिलेगा। नौकरी अगर कहीं करते हैं तो वहाँ पर मेलजोल बढ़ने लगेगा, जिससे आपका जो है क्षेत्र बढ़ेगा और लोग आपकी जान पहचान में आने लगेंगे। अब भाइयों और बहनों, स्थायी लक्ष्मी निवास के लिए आपको यहाँ पर एक उपाय बताएंगे। आप क्या करेंगे, चांदी की कटोरी अगर आपके घर में होती है तो बहुत शुभ है, अगर नहीं है तो इसके स्थान पर आप लाल कपड़ा ले लीजिए, नया कपड़ा होना चाहिए, ये सूती कपड़ा होना चाहिए, यानी कॉटन का कपड़ा होना चाहिए। चमक वाला कपड़ा रहेगा तो बहुत शुभ रहेगा, या प्लेन कपड़े पे थोड़ा सा आप गोटा लगा लीजिए।
इसके अंदर आप जो है ग्यारह सिक्के डाल दीजिए, चांदी के सिक्के हों तो बहुत अच्छा रहेगा, अन्यथा एक चांदी के सिक्के के साथ आप जो है दस दूसरे सिक्के डाल दीजिए, यानी आपको टोटल संख्या ग्यारह करनी है। सिक्के अगर आपने पाँच के लिए हैं तो दस पाँच के सिक्के लेंगे, दो के सिक्के लिए हैं तो दो पाँच के, दो दस के सिक्के लेंगे, यानी आपको दस की संख्या के जो सिक्के हैं एक ही अक्षर या एक ही नाम के लेना, जैसे दो के पाँच के होंगे या दस के होंगे। इसके अलावा एक चांदी का सिक्का जिस पे लक्ष्मी श्री गणेश की मूर्ति हो तो बहुत शुभ रहेगा, या श्री यंत्र भी बना हो तो अति शुभ रहेगा। इसके अंदर सिंदूर डालकर ग्यारह अक्षत यानी साबुत चावल डालकर आप जो है माता लक्ष्मी के सामने पोटली बना के रख दीजिए और इस पोटली को जो है आपको पूजा करनी है। अब आप जो बचे हुए, क्योंकि बुधवार से कार्य शुरू किया जाएगा और नवमी तक रहेगा ये कार्य, शुक्रवार के दिन ख़ास तौर पर इस पे जो है आप गंगा जल का छींटा लगा सकते हैं, या आप जो है गुलाब के जो तेल होता है या गुलाब का जो परफ्यूम होता है उसे छिड़क सकते हैं, गुलाब जल को छिड़क सकते हैं। इसके बाद इस पोटली को नवमी के बाद जब कंजक पूजते हैं या आप कंजक नहीं पूजते हैं तो माता रानी के आगे हाथ जोड़कर विनती करें कि आप किसी भी एक कन्या को जो है कपड़ों का दान करेंगे या ड्रेस देंगे, कोई भी एक, या आपके कुटुंब परिवार में भी कन्या हो सकती है, आप उसे लाल कलर के हरे रंग के जोड़े का जो दान है वो करेंगे और ये पोटली को उठा के आप तिजोरी में या जहाँ पैसा रखते हैं पर्स में रख सकते हैं। पर्स अगर होगा तो चमड़े का पर्स ना हो, इस बात का ध्यान रखें, कपड़े का पर्स चलेगा। आपको साल भर जो है धन की कमी नहीं परेशान करेगी, साथ ही साथ आपके घर में जो है स्थायी लक्ष्मी निवास करने लगी। ये बहुत छोटा सा उपाय है, परंतु साल भर जो है आर्थिक तंगी को दूर करता है और आपके जीवन में धन के नए नए क्षेत्रों को लेकर आता है। तो भाइयों और बहनों, आज अपनी वाणी को यहीं विराम देते हुए मैं आशा करती हूँ आज का वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय पर चर्चा करते हुए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। jai mata di दोस्तों।